Welcome to dream come true target bpsc सत्तरवीं सीरीज चला रहे हैं हम फ्रॉम ज़ीरो लेवल, जिसके अंतर्गत हम ज़ीरो लेवल से आपके बीपीएससी एग्ज़ाम की सारी प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। जितने इसके सिलेबस हैं, जितने प्रिस्क्राइब्ड बुक हैं जो कि प्री प्लस मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, उन सारों को हम पार्ट बाय पार्ट देखेंगे और सारी चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। चूँकि ज़ीरो लेवल से हम चीज़ें चला रहे हैं, इसलिए सबसे पहले एनसीईआरटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चीज़ें आपको बोथ हिंदी और इंग्लिश मीडियम में प्रोवाइड करवाई जाएँगी। यहाँ पर हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं जो कि हिंदी मीडियम में है। लेटर ऑन हिस्ट्री की वीडियो भी अंग्रेजी मीडियम में प्रोवाइड करवाई जाएँगी। हिस्ट्री में हम क्लास सिक्स के हिस्ट्री को कर रहे हैं, चैप्टर नंबर हमारा सेवन है। क्लास सिक्स छः से लेके बारह तक के सारे एनसीईआरटी को आपको पढ़ लेनी है। इससे क्या होगा, जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो एक बेस आपका बन जाता है और उसके बाद आप चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समझने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और सारी चीज़ें फिर आपको अच्छे से और समझ में आती भी है। तो स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर नंबर सेवन को। हमारा चैप्टर नंबर सेवन है राज्य से, से साम्राज्य तक। स्वराज्य से साम्राज्य तक हमारे चैप्टर का नाम है। इससे पहले के चैप्टर में मैंने नोट्स पहले ही लिख दिया था आप लोगों के लिए, ताकि आसानी हो, आप भी स्क्रीनशॉट ले लें और अपने नोट्स को देख लें, दोहरा लें, उतार लें, जो भी करना है करें। पर इस बार अभी मैंने नोट्स बना कर नहीं रखे, तो जो भी चीज़ें हैं, जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो मैं आपको लिखवाती जाऊंगी और आप उस तरीके से लिखते हुए आगे बढ़िएगा। तो कॉपी कलम लेकर बैठे, सारी चीज़ें समझते हुए हमें आगे बढ़ना है। राज्य से साम्राज्य तक में बेसिकली हम पढ़ने वाले हैं मौर्य साम्राज्य के बारे में और अशोक के बारे में, जो कि कौन थे, एक सम्राट थे। ओके, तो इस दोनों के बारे में यहाँ इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले चलिए थोड़ा सा मौर्य साम्राज्य के बारे में जान लेते हैं। सो बेसिकली अगर कोई सबसे पुराना और सबसे प्राचीन और सबसे इम्पॉर्टेंट अगर कोई साम्राज्य रहा तो वो मौर्य साम्राज्य था। मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। कब? 322 ईसा पूर्व। ठीक है, ये जो साम्राज्य था बहुत ही ज़्यादा विशाल था और अगर पूरे तरीके से अगर हम देखें तो वक्षु घाटी से लेकर पूरा कावेरी डेल्टा तक ये चीज़ें, ये साम्राज्य फैला हुआ था। बहुत सारी चीज़ें एनसीईआरटी में नहीं है, क्योंकि क्लास छठी की एनसीईआरटी है तो बहुत सारी चीज़ें नहीं है, लेकिन वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए मैं आपको बताती जा रही हूँ।
वेट, हाँ चलिए, अब ये इस साम्राज्य की बहुत सारी विशेषता है। एक तो इतना बड़ा साम्राज्य, इतना इम्पोर्टेंट साम्राज्य ये क्यों बनता है? इसलिए कि ये एक केंद्रीकृत शासन था यहाँ पर, और बहुत चूँकि ऐसा शासन था इसलिए बहुत सारे शासक इसमें मिले हुए थे। ओके, अब इसे थोड़ा अच्छे से समझिए। यहाँ बेसिकली ये जो साम्राज्य था अपने शासन प्रणाली के लिए बहुत ही ज़्यादा जाना जाता है, और इसमें इनके शासन प्रणाली की मेन खासियत थी इनके चाणक्य जी। चाणक्य को इनके ये जो हमारे चंद्रगुप्त मौर्य है ना, इनके चाणक्य को गुरु भी कहा जाता है। ओके, चाणक्य या कौटिल्य, सॉरी कौटिल्य, चाणक्य या कौटिल्य आप दोनों ही कह सकते हैं। तो क्या हुआ कि एक तरह से यही थे इनके गुरु, और कौटिल्य की तो एक अलग से कहानी मिलती है, और वो कहानी इतनी इंटरेस्टिंग है बच्चों कि जब मैं आपको वक्त आएगा वो भी सुनाऊँगी, और जब वो आप सुनेंगे, हालाँकि इनकी रचित किताबें जब आप पढ़ेंगे उस पर उस किताबों में ना बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें शासन प्रणाली इस मौर्य साम्राज्य में किस तरह से थी वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें देखने को मिलती है, समझने को मिलती है, और तब पता चलता है कि किस तरह ये शासन प्रणाली चला करती थी। यहाँ इनके बेसिकली जो भी शासक थे उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं, विदेश के बहुत सारे वृत्तांत हैं, उनके बारे में शिलालेखों में बहुत चीज़ें हैं, साहित्य से चीज़ें, साहित्य से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं। सो बेसिकली यहाँ के साम्राज्य से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं बहुत जगह, ठीक है। और प्लस सारनाथ वगैरह में तो जो अशोक जी हैं, अशोक क्या थे, इन्हीं के आगे चल के जो सम्राट बने अशोक जी, उनके तो बहुत सारी चीज़ें हैं, सारनाथ में है, स्तंभ हैं वगैरह, और उसी स्तंभ को क्या किया गया है अभी राष्ट्रीय जो भारतीय गणराज्य का राष्ट्रीय चिन्ह है आपको पता होगा, वो क्या है, वो उसका, वो उनका स्तंभ चिन्ह है। आगे ये भी चीज़ें देखेंगे। तो ये जो मौर्य शासन था, मौर्य साम्राज्य था, उसने अभी तक हमें बहुत कुछ दिया है, हमारी शासन प्रणाली को, हमें हमारी दिस पर्टिकुलर इंडिया को बहुत कुछ मिला है इनसे, और इसीलिए हम इनके बारे में पढ़ते हैं।
अब पहले के ज़माने में क्या था, आज तो लोकतंत्र है तो कोई भी नेता बन जाए, पर पहले तो राजतंत्र था। और राजतंत्र में इतने बड़े साम्राज्य को चलाने के लिए किन तरह की चीज़ें हुई थी? कहा जाता है कि राजतंत्र साम्राज्य तो था ही, लेकिन साथ में केंद्रीयकृत भी था। क्या किया गया था? जो सम्राट थे वो उन्होंने एक मंत्री परिषद बनाया था और उसमें बहुत सारे अधिकारी थे, और जो साम्राज्य जो भी बहुत सारे प्रांतों में बटा हुआ था, उन जगहों पर इन लोगों को भेजा जाता था कि वहाँ पर ये जाके और चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे और उस तरीके से चीज़ें, जो शासन व्यवस्था था वो बहुत अच्छे तरीके से सुचारू रूप से चलाई जाती थी। माना जाता है कि ये जो राज्य था मौर्य साम्राज्य, वो 322 से लेके 185 ईसा पूर्व तक, और अगर अभी तक आपने डेट को नहीं समझा है तो मेरा फर्स्ट जो चैप्टर है आपका इसी क्लास छठी की जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें तिथियों वाले टॉपिक को आप जाकर बिल्कुल चेक करो। वहाँ पर मैंने तिथियों को बिल्कुल डिटेल में बताया है, तो आपको पता चल जाएगा कि किस तिथि को हम कैसे लिखते हैं और किस तिथि किस तरह से यूज़ की जाती है। सो आप, और अगर आपने नहीं देखा तो फिर भी मैं मानती हूँ कि आप इतने समझदार हैं कि आपको इतनी चीज़ें मालूम होंगी। नहीं मालूम प्लीज़ जाकर देखिए, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, तो क्या मैं आपको बता रही थी कि 322 से लेके, यानी कि 322, आजकल के बच्चे अंग्रेजी ही समझते हैं, 322 से लेके 185 ईसा पूर्व तक ये चला था मौर्य राजवंश या मौर्य साम्राज्य, आप कुछ भी कहें। और इस तरह से देखा जाए तो 137 साल इसने भारत में राज किया था। चंद्रगुप्त मौर्य और उनके मंत्री गुरु जो भी चाणक्य जो कौटिल्य जी थे, उनके दोनों के मदद से उन्हें ये साम्राज्य मिली थी। अब मौर्य जो ये वंश था, इसमें हम पढ़ेंगे अपने इस चैप्टर में हमें पढ़ना है अशोक सम्राट के बारे में। तो सीधे अशोक सम्राट तक आते हैं, किस तरह आएँगे उसे देख लेते हैं। सो स्थापना किसने की? सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य। एक बार सारी चीज़ें समझ लीजिए, उसके बाद नोट्स मैं आपको लिखवा दूंगी। अभी पॉइंट बाई बीच बीच में अगर पॉइंट्स लिखवाओ तो बहुत बारी बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं। तो एक बार मैं सारी चीज़ें समझा दूँ, उसके बाद लगातार नोट्स लिखवा दूँगी, तो उससे क्या होगा ना कि रिवाइज अच्छे से हो जाएगी चीज़ें। हाँ, तो पहले आए सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य जी, उनके बाद उनके बेटे आते हैं। इनकी लाइफ टुक टाइम को भी लिखवा दूँ क्या? अच्छा चलिए, 322 से ये थे टू तीन सौ बाईस से लेके टू नाइन्टी एट ईसा पूर्व तक आपके चंद्रगुप्त मौर्य जी आते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनके बेटे आते हैं जिनका नाम था बिंदुसार मौर्य। कब से? 298 से 270 273 ई पूर्व तक ही आए थे। उनके बाद क्या हुआ? उनके बाद आए जिनके बारे में हमें इस चैप्टर में पर्टिकुलरली पढ़ना है, वो है अशोक जी, यानी अशोक मौर्य, डेट 272 से लेके 236 ईसा पूर्व। और यही है हमारे ना ही भारत के, देखिए बच्चों एक चीज़ ध्यान दीजिए, एंशिएंट हिस्ट्री जब आप पढ़ेंगे ना तो आपको मालूम चलेगा कि भाई बिहार ने, मगध ने बेसिकली हाँ भारत को ही नहीं इतिहास विश्व को बहुत सारी चीज़ें दी हैं, एक अलग धर्म दिया है हमारे भारत, हमारे बिहार ने। ओके, तो बिहार जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। आज स्थिति परिस्थिति थोड़ी अलग हो चुकी है और मैं तो मानती हूँ कि इसके ज़िम्मेदार सिर्फ और सिर्फ हम हैं। अगर हम ही शुरू हो जाए ना बच्चों कि कचरा उठा कर रहेंगे, गंदगी नहीं फैलाएंगे, हर चीज़ की ज़िम्मेदारी हम सरकार पे थोप देते हैं। सरकार ऐसा नहीं करती, सरकार वैसा नहीं करती, पर सरकार भी तो हम ही बनाते हैं। अगर हम चाह जाएं कि हमारे लोकेलिटी में, हमारे एरिया में कचरा नहीं होगा, तो क्या कचरा हो जाएगा? नहीं हो सकता। सारी चीज़ें हम पर है, हमारा ही कर्तव्य है चीज़ों को अच्छा करना और वो हमें करना चाहिए, फर्स्ट स्टेप हमें लेना चाहिए। लेकिन हम क्या करते हैं, सरकार पर दोष मढ़ देते हैं, जो कि गलत है। चलिए हम अपने बैक टू अपने चैप्टर पर आते हैं। तो ये जो सम्राट अशोक मौर्य जी हैं वो ना ही अपने भारत के, ना ही अपने मगध के, बल्कि पूरे विश्व के इतिहास के सबसे महान शासक माने जाते हैं। बहुत इनके ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। एक बार जब ये राजकुमार थे तो उन्हों एक बार उन्होंने उज्जैन के और तक्षशिला के विद्रोह को इन्होंने ही दबाया था, इनके थ्रू ये चीज़ें दब गई थी। और लेकिन जब बहुत महान राजा तो थे, लेकिन कलिंग की लड़ाई में उनकी लाइफ में एक ऐसा घुमाव आता है जहाँ पर उन्होंने एक्चुअली देखा कि लाखों करोड़ों लोग में करोड़ों की मात्रा में लोग मरे हुए हैं। ये सम्राट अशोक मौर्य जिन्होंने जो इतने ज़्यादा पराक्रमी थे, इतने ज़्यादा शक्तिशाली थे, उन्होंने जब देखा कलिंग की लड़ाई में कि भाई इतने लोग मरे हुए हैं, इतने खून बहे हुए हैं, और उन्हें इस नरसंहार से ग्लानि आ गई, आत्मग्लानि भर गई उनके अंदर, और उन्होंने उसके बाद बौद्ध धर्म को अपनाया। बहुत जगह आपने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा कि उसके बाद उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया, उसके बाद उन्होंने धम्म बनाए, उसके बाद उन्होंने ऐसा किया वैसा किया। नहीं, एक्चुअली में बौद्ध धर्म उन्होंने अपनाया हुआ था पहले ही, लेकिन उसके बाद उन्होंने और सारी चीज़ों का प्रसार प्रचार करना शुरू किया। जब उनके दिमाग में ये जो आत्मग्लानि भर गई ना, उसके बाद से उन्होंने चीज़ों को स्प्रेड करना शुरू किया कि भाई देखो मारपीट मत करो, शांति से रहो, प्यार से रहो, ये रहो वो रहो, ठीक है। तो ये बाद में हुई, बौद्ध धर्म उनका अपना धर्म अपना लिया था उन्होंने पहले। ये चीज़ बहुत जगह है कि कलिंग के युद्ध के बाद बौद्ध धर्म अपनाया, ऐसा नहीं था। हाँ, बौद्ध धर्म उन्होंने अपना लिया था। तो हम क्या बात कर रहे थे? अशोक के बारे में। तो उसके बाद इन्होंने कलिंग की लड़ाई होती है और उसके बाद इनको ऐसा लग जाता है कि भाई बेकार में हम क्यों इतने लोगों को बिना वजह के मारना। और उसके बाद उन्होंने धम्म अपना लिया, बौद्ध धर्म अपना लिया, मतलब बौद्ध धर्म के थ्रू सारी शिक्षाओं को प्रसार का प्रसार प्रसार करने लगे। उन्होंने अपने बच्चों को भेजा जगह जगह देश विदेश में कि भाई जाओ और हर जगह पे प्रचार करो इन सब चीज़ों का। धर्म प्रचार के लिए उन्होंने बहुत जगह भेजे प्रचार करने के लिए। आज भी हम देखते हैं कि बहुत जगह यहाँ से अपने धर्म जो है बहुत जगह फैले हुए हैं। ओके, और उसके बाद फिर उनकी उनके बच्चे गद्दी पर बैठते हैं और आगे चल के और चीज़ें जो है वो हमें देखने को मिलती हैं। तो अशोक जी के बारे में थोड़ा और जानते हैं, क्योंकि ये तो एक जिस्ट था ना, ये एक तरह का समरी मैं आपको बता रही थी कि मौर्य साम्राज्य कौन क्या था, अशोक क्या था, उस तरीके से। अब चलिए मौर्य साम्राज्य के शासन व्यवस्था की बात कर लेते हैं, अशोक के शासन व्यवस्था की बात कर लेते हैं, अशोक के धम्म प्रचार के बारे में बात कर लेते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए, तो अगर मौर्य साम्राज्य की बात करें जो कि तेईस सौ साल पहले जिसकी स्थापना हुई, किसने की? चंद्रगुप्त मौर्य ने की। किसकी सहायता से की? चाणक्य की सहायता से की। वक्त हर जगह ज़्यादा बर्बाद हो जाता है। हर देखिए, हर एक पर्टिकुलर राजा सम्राट के बारे में ना बहुत सारी कहानियाँ हैं, बहुत सारी इंटरेस्टिंग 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 कहानियाँ हैं, जिससे आप सुनोगे तो आपको हिस्ट्री से प्यार हो जाएगा। बहुत लोग कहते हैं अरे हिस्ट्री तो बोरिंग है, डेट है, ये है, वो है, फलाना है, पर नहीं भाई, जब एक बार कहानी सुनो अपने पराक्रमी योद्धाओं के बारे में तो हिस्ट्री फिर बेकार नहीं रहती, बहुत अच्छी होती है। और चाणक्य तो भाई एक अलग ही इंसान है। चाणक्य की डिटर्मिनेशन, अगर आप चाणक्य की स्टोरी पढ़ते हैं ना बच्चों, एक अलग डिटर्मिनेशन आपके अंदर आएगा। कभी चाणक्य जी आ, आए दिन हमें मिलेंगे, अभी अभी तो पूरा आपका चैप्टर, पूरे क्लास बाकी है, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, सब जगह आपको कहीं चाणक्य मिले तो मैं उसके, उनके बारे में एक डीप कहानी आपको सुनाऊँगी, इंटरेस्टिंग सी, बढ़िया सी। और चाणक्य एक अलग से टॉपिक हो जाते हैं एक्चुअली। खैर, तो हम बात कर रहे थे तेईस सौ साल पहले जिस मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई उसके शासन प्रणाली के बारे में। इसके साम्राज्य में साम्राज्य में नगर बहुत सारे थे, ठीक है, बहुत सारे थे। और राजधानी की बात करें तो वो थी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला। ओके, अब तक्षशिला में तक्षशिला में ही उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया में जाने का मार्ग खुलता था, ठीक है। और जो उज्जैन आपका पड़ा वो कहाँ, उत्तरी भारत से लेके दक्षिणी भारत वाले, दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में उज्जैन पड़ गया। ओके, यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि शासन प्रणाली कैसे चलती थी, तो ये जो एरिया था पाटलिपुत्र और उसके आसपास का, वहाँ पे जो सम्राट था वो सीधा काम करता था, सीधा अपना नियंत्रण रहता था। लेकिन आ, अगर कहीं और इससे अलग और जगहों की बात करें तो वहाँ पर वो भेजता था अधिकारी वगैरह, और जो वहाँ का राज्यपाल वगैरह है उसे बना देता था। जैसे अधिकारी भेजा और वहाँ राज्यपाल बना दिया ताकि वो सारी चीज़ों को, शासन व्यवस्था वगैरह को अच्छे से देखे। तो अब चलिए, वक्त ये हो गया है कि मैं आपको नोट्स लिखवाते लिखवाते सारी चीज़ें बताऊँ, नहीं तो उसके बाद फिर मैं ही भूल जाऊँगी कि क्या मैंने लिखवाया, क्या मैंने छोड़ा। सो वेट, हम्म, तो यहाँ से आप नोट्स लिखना शुरू करिए और मैं आपको समझाते भी जाऊँगी। राज्य से साम्राज्य। और अगर आप नोट्स नहीं लिखना चाहते तो जो भी चीज़ें मैं आपको समझा रही हूँ, उसे, जो भी चीज़ें मैं आपको लिखवा रही हूँ, उसे एक दो बारी वीडियो को ही वॉच कर लीजिएगा, उससे भी आपका काम हो जाएगा। चलिए, मौर्य साम्राज्य।
स्थापना वगैरह पीछे लिखवा दिया है तो सीधे प्रशासन से स्टार्ट करते हैं। प्रशासन। सो बेसिकली मौर्य साम्राज्य के प्रशासन के लिए, के बारे में जानने के लिए पहले तो हमें जानना होगा कि साम्राज्य का विस्तार क्या था और कैसा साम्राज्य की बनावट थी। तो लिखिए, साम्राज्य में कई नगरों, साम्राज्य सॉरी साम्राज्य के कई नगरों में कौन कौन सी प्रमुख थी? उज्जैन, तक्षशिला और राजधानी? राजधानी पाटलिपुत्र थे। ठीक है, ये सारे प्रमुख नगरे थे। अगर आ, पीछे मैंने मार्ग तो लिखवा दिया है आपको। अच्छा इसे एक बार और लिखवा देती हूँ। उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया जाने का मार्ग तक्षशिला था तथा उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने का, जाने के रास्ते पर उज्जैन था। अब ये तो हो गया साम्राज्य का विस्तार। अब प्रशासन में क्या था? इतने बड़े प्रशासन में अब सीधा नियंत्रण किस किस जगह पर था? तो पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट अपना सीधा नियंत्रण रखता।
यहाँ पर कर कैसे वसूले जाते थे? खुद राजा के अधिकारी, राजा अधिकारी नियुक्त किया, कर लेकर आ गए। अच्छा, कर तो ठीक है, समझ में आ रही है, लेकिन एक और चीज़ यहाँ पे लिए जाते थे, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं नजराना। नजर नजराना कहते थे उसे। अब इस नजराना के बारे में पढ़ेंगे, नजराना क्या है। देखिए, जो चीज़ें पहले थी ना, आज भी लगभग वही चीज़ें चल रही हैं, दूसरे तरीके से, नाम बदल दिया गया है, चीज़ें वही हैं। तो क्या हम पढ़ रहे थे? हाँ, कि अपना सीधा नियंत्रण पाटलिपुत्र और उसके अगल बगल के जगहों पर सम्राट जी रखते थे, और यहाँ पर जो कर वगैरह लिया जाता था उसके लिए राजा कुछ अधिकारी को नियुक्त करते थे और वो लोग जाके कर लेते थे। तो चलिए, कर कर नहीं, आप लिखिए राजा द्वारा कर लेने को अधिकारी नियुक्त की जाती थी। ओके, now Takshashila actually जो प्रांतीय राजधानी थी उनके बारे में बात हो रही, तो इसलिए तक्षशिला और उज्जैन को हम यहाँ जोड़ेंगे। तक्षशिला और उज्जैन क्या थे? एक तरह के प्रांतीय राजधानी थे। तो उस पे, उसमें क्या किया जाता था, वहाँ पर उज्जैन, आप लिखिए प्रांतीय राजधानियाँ, प्रांतीय राजधानियों पर राजकुमारों को वहाँ का राज्यपाल बनाकर भेजा जाया जाता। अब यहाँ पर कर के रूप में हर जगहों को लिया गया। जैसे जहाँ पे मान लीजिए कोई व्यापारिक चीज़ें हो रही हैं, अब वो कहाँ पे होंगी, वो सारे जो एरियाज़ हुए, जैसे कि कोई नदी का एरिया हुआ, जंगलों का एरिया हुआ, तो उस तरीके वहाँ पे कर वगैरह का तरीका था कि जो भी चीज़ें वहाँ के रिसोर्सेज हैं, संसाधन हैं, जो भी चीज़ें मिला, मिली, उसे कर के रूप में थोड़ा सा रख लिया जाता था। जैसे मान लीजिए कि जंगल की बात आती तो जंगल में वो लोग क्या देंगे, तो वो वो दे देते थे जो कि उनके पास हुआ करती थी। जैसे मान लीजिए कुछ इम्पोर्टेंट कोई अच्छी लकड़ी मिल गई, कोई शहद अच्छी सी मोम, हाथी दांत, कुछ भी जो उन्हें लगा कि ये अच्छा है वो उन्हें दे देते थे एज अ कर, ओके, वो लोग दे दिया करते थे। अब तो हमने देखा कि व्यापारी लोग किस तरह से कर वगैरह दिया करते थे, जो भी चीज़ें रिसोर्सेज उनके पास हुआ करती थी और उस तरीके से अच्छी चीज़ें राजाओं के लिए दे दिया करते थे। और उस तरह जो जंगल वाले लोग थे वो भी वो भी इस तरह से ही काम करते थे। बेसिकली अपनी अपनी चीज़ों में जो बढ़िया हुआ आप इस तरह से ले सकते हैं। अब एक और टर्म आता है जिसे कहा गया है नजराना। अब ये नजराना क्या है? नजराना था, देखिए कर जो था ना वो नियमित रूप से लिया जाता था, लेकिन नजराना हमेशा अनियमित रूप से रूप से लिया गया, जो हमेशा अनियमित रूप रूप से लिया गया, माने जब दिखा तब ले लिया, इस तरीके से। अब देखिए क्या था नजराना, क्या था नजराना था, ऐसा माना जाता है कि जो लोगों ने स्वेच्छा से दिया वो नजराना हो गया, कभी कभार दे दिया। जैसे कर तो भाई काम के लिए हो रहा है ना, साम्राज्य के काम के लिए कर तो देंगे लोग, तो कर उस तरह से दिया गया। लेकिन नजराना कभी कुछ अच्छी चीज़ें मिल गई और मान लीजिए लकड़ी, जंगल में कोई अच्छी लकड़ी मिल गई अच्छी सी, तो वो दे दिया किसी ने, जंगल वाले लोग ने राजा को उपहार के स्वरूप या एज ए नजराना कभी भी, या फिर उन्होंने वसूल लिया, जैसे दो तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधे आगे थोड़ा सा स्किप करके बढ़ेंगे और इनके बाल बच्चों को भूल जाएंगे और इनके अशोक जी पे आ जाएंगे। अशोक मौर्य एक सबसे प्रसिद्ध शासक। देखिए मैं आपको उतनी ही चीज़ें बता रही हूँ जो आपके एनसीईआरटी में है, और थोड़ा बहुत चीज़ें इधर उधर की जो बता रही हूँ वो जाननी ज़रूरी है, क्योंकि आगे बहुत सारे चैप्टर्स हैं, तो इन सारे चैप्टर्स में आपको ये सारी चीज़ों के और भी डिटेल मिलेंगे, ओके, लेवल अप अप मिलेंगे। इसलिए एक ही में हर जगह से भर के चीज़ों इन्फॉर्मेशन भरना मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा सही है, इसीलिए ओके। अब समझिए, सो बेसिकली जैसे कहानी मैंने आपको पीछे बताई अशोक के बारे में, वो कहानी है जिसके बारे में आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इनके जिस तरह इन्होंने अपने जनता को एक अच्छी जनता के रूप में बढ़ाया, जिन्हें अपने अभिलेखों में अपने विचारों को, अच्छे विचारों को किस तरह अपने साम्राज्य में पहुंचाया, फैलाया, उनका प्रचार प्रसार किया, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उसे ही आपको लिखना भी है। तो हम क्या लिखेंगे? अशोक मौर्य, एक मौर्य वंश का प्रसिद्ध शासक। नाउ नेक्स्ट लिखिए, अशोक ने अपने अभिलेखों द्वारा, हालाँकि मैं कोशिश करूँगी कि मैं पहले ही आपके लिए नोट्स बना दूँ, लेकिन वो मेरे लिए थोड़ा ज़्यादा टायरसम काम हो जाता है। इससे पहले मैं आपके लिए चीज़ें बहुत पहले ले आती। ये जो आपका bpsc 70वीं एग्ज़ाम के जो स्टडी मटेरियल मैं आपके लिए पोस्ट करना शुरू किया है मैंने, थोड़ा लेट मुझे इसलिए हो गया क्योंकि मैं थोड़ी सिक थी, इस कारण रेगुलरिटी नहीं बन पाई। हालाँकि अब कोशिश करूँगी कि सारी चीज़ें पोस्ट करती जाऊँ। हाँ चलिए, ज़्यादा बात नहीं करते हैं। अशोक ने अपने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने, इसीलिए ज़रूरी है कि आप इसी तरीके से लिखें नोट्स। कोशिश करूँगी कि नोट्स बना दो आपकी आसानी के लिए, अपने संदेशों को पहुँचाने की कोशिश की। इनके अभिलेख जो हैं किस किस भाषा में मिले हैं? प्राकृत में और ब्राह्मी लिपि में, ठीक है। उस वक्त प्राकृत भाषा चलन पर थी, तो लिखिए अशोक के ज़्यादातर अभिलेख ब्राह्मी लिपि तथा प्राकृत भाषा में हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, कलिंग की युद्ध के पश्चात उन्हें आत्मग्लानि का आभास हुआ, जिसके पश्चात उन्होंने युद्ध का क्या कर दिया? त्याग, त्याग कर दिया। तो अगर आपको ठीक से दिख नहीं रही होगी चीज़ें तो ये देखिए दो पॉइंट आपके। अब यहाँ पे मैं अपने इस वीडियो को क्लोज़ कर रही हूँ, तीस मिनट हो गए हैं। बहुत बारी वीडियो अपने आप तीस मिनट बाद बाय डिफ़ॉल्ट बंद हो जाती है, तो ऐसा ना हो। बहुत बारी बहुत सारी वीडियो में अगर आप रेगुलर विजिट कर रहे हैं वीडियोस, तो बहुत बार वीडियोस अपने आप ही क्रैश होकर बंद हो जाती है, वो मैं नहीं चाहती, इसलिए बंद कर रही हूँ, एंड कर रही हूँ यहाँ पर। अपने नेक्स्ट हैशटैग नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे, उसे भी ज़रूर वॉच करिएगा। आपके एग्ज़ाम के लिए best of luck, good bye.